Hello everyone, welcome back to my channel Pushpa Singh all in one channel. आज की जो वीडियो है कुछ ऐसे हैक्स और टिप्स लेके आई हूँ कि हम अपने kitchen को अच्छी तरह से ऑर्गेनाइज कर सकते हैं और आ, कोई भी चीज़ जो हमारे kitchen में मेसी नहीं रहेगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को ऑल पे क्लिक करिए ताकि जब भी कोई वीडियो पब्लिश करूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक जाए। पहला हैक्स ये है कि हम अपने जो लाइटर होते हैं और इस तरह की जो छिलनी वगैरह होती है तो हम इस तरह से अपने kitchen में रख देते हैं। तो ये अगर एक निकालो तो दो निकलती है। तो इसका सबसे अच्छा सोल्यूशन ये है कि आपके घर में जो इस तरह के मिठाई के डब्बे आते होंगे ज़रूर सबके घर में रहते हैं। तो इसको क्या करना है, इस तरह से नीचे से ऊपर तक ले आना है और इसको बीच में थोड़ा सा ये फिसलेगा लेकिन वो टिक जाएगा थोड़ा सा। और इस तरह से आप करिएगा तो जो है आपके ये जो चार खाने आपके बन जाएंगे। इस तरह से देखिए, और देखने में देखिए कितना सुंदर ये लग रहा है। तो सबसे पहले इसमें आप अपने चीज़ों को वन बाय वन करके रख सकते हैं। और आप देखिएगा कि सारी चीज़ें जो हैं वो डिवाइडेड में हो गई हैं और ये अच्छे से हो गया है। और हम इसको चाहें जहाँ वहाँ रखें, चाहे हम अपने फ्रिज के ऊपर या माइक्रोवेव के ऊपर, एवरीथिंग कहीं भी जो हम अपनी सारी चीज़ें करते हैं तो वहाँ पे हम इसको रख सकते हैं। और आप चाहें तो इस तरह से जो आपके जो चम्मच होते हैं, कांटे वाले चम्मच और छोटे वाले स्पून बड़े होते हैं, जो बड़े स्पून होते हैं, और ये अदरक जो है जो हमको डेली चाहिए होता है, तो इस तरह से आप करके सारी चीज़ों को आप अलग-अलग मैनेज करके इस पर आप रख सकते हैं टिका करके। और रबड़ जब ख़राब हो तो आप दूसरा रबड़ चेंज कर लीजिए, है ना जी। और बढ़िया हैक्स। उसके बाद ये दूसरा है, जब भी हम गैस पोंछते हैं, हम हाउसवाइफ या जो भी घर की लेडीज़ होती हैं, अगर गैस पोंछती हैं तो हमारी आदत होती है कि हम अपने इस तरह के जो लाइटर होते हैं तो उसको भी क्लीन कर देते हैं। तो क्लीन करते करते कभी होता है जो उसका जो लाइटर होता है वो पोंछते पोंछते जो अंदर का जो वो होता है वो उसमें नमी आ जाती है और हमारे जो लाइटर है वो जलते नहीं हैं। तो ऐसे में या तो हम उसको फेंक देते हैं या तो फिर हम उसमें नया खरीद के लाते हैं। तो इससे हमारे पैसे भी ज़्यादा खर्चा हो, हो जाते हैं। कितना भी कोशिश हम कर लें गैस जो हमारा नहीं जलेगा, क्योंकि जब वो नमी जब तक उसकी ख़त्म नहीं होगी तब तक जो हमारा गैस है वो नहीं जलेगा। तो इसका जो बेस्ट तरीका यही होता है कि हम उसको आ, किसी माचिस की सहायता से उसको गैस को अपने जला करके और जो लाइटर है दोनों, उसको हम उसी पे थोड़े देर के लिए उसकी सिकाई कर देंगे, लाइटर की सिकाई कर देंगे। तो आप देखिएगा कि ये बहुत ही अच्छे से काम करेगा। और आप खुद देखिएगा अभी कि जो लाइटर है वो बहुत अच्छे से मेरा काम करेगा। मेरे दो लाइटर हैं, लेकिन मेरे दोनों भी लाइटर कभी-कभी होते हैं। बरसात के मौसम में ये खास कर होता है कि जो हमारी लाइटरें हैं वो ख़राब हो जाती हैं, तो वो जलती नहीं हैं। तो इस तरह से इसका जो अंदर वाला सिरा है वो गैस के पास हम दो से तीन मिनट तक रखेंगे। अगर ज़्यादा है तो पाँच मिनट तक आप इस पर रखिए, वो ख़राब नहीं होते हैं लाइटर। और तो उसकी जो नमी है वो ख़त्म हो जाएगी। और जब भी आप जलाइएगा आपके जो लाइटर हैं वो सही हो जाएंगे और नए ख़रीदने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो अभी मैं जला के आपको दिखाती हूँ। ये मैं पुराने वाले लाइटर से, यही मेरा सबसे पुराना है। तो देखिए कितनी अच्छी से ये लाइटर जो है वो जल गया और हमारा लाइटर काम कर गया। तो है ना बेस्ट तरीका। और तीसरा ये है कि हमारे घर में सेल बहुत होते हैं पुराने, जब हम अपने घर में रहते हैं, जैसे बैटरी के हो गए या ये घड़ी के हो गए, रिमोट के हो गए, एवरीथिंग कुछ भी। तो आप उसको फेंकने के बजाय जो आप डेली बेसिस पे जो चावल बनाते हैं, जो बिन बिन के आप रखते हैं, तो उसमें इसको अंदर थोड़ा सा डुबा के रखिए, तो जो आपके जो उसमें कीड़े वगैरह जो रहते हैं और तो वो नहीं पड़ेंगे और आपका चावल बहुत सेफ रहेगा। और कोई हमारे स्वास्थ्य के लिए भी कोई हानिकारक ये नहीं करता है। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करिए और कौन सा जो है आपको इसमें हैक्स जो है पसंद आ रहे हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और बड़े चावल में भी आप रख सकते हैं इस तरह करके, आप जो बड़े चावल जो ड्रम वगैरह में भी रखते हैं तो आप उसमें भी इसमें रख सकते हैं। उसके बाद चौथा है, जब हम अपने घर में सिलेंडर मंगवाते हैं और जब सिलेंडर हमारा ख़त्म होता है तो उसको जब हम लगाने जाते हैं तो आपने देखा होगा कि कभी-कभी जो है वो काफ़ी लीकेज करता है और हमारी गैस जो है वो बहुत जल्दी ख़राब हो जाती है और कभी-कभी बहुत हानिकारक भी वो हो जाती है। तो इसका बेस्ट उपाय ये है, जब भी आप सिलेंडर अपने जो भरे हुए सिलेंडर आप उसको लगाने जाइए तो इस तरह से आप इस पर पानी डाल के चेक कर सकते हैं। इस तरह से कोई भी ग्लास में पानी लीजिए और इसके अंदर जो है ये आप पानी डालिए।
तो अगर आपके देखिए बुलबुले जो हैं इसमें नहीं निकल रहे हैं, अगर बुलबुले निकले तो आप समझ जाइए कि हमारा जो गैस है वो लीकेज हो रहा है और जो हमको इस चेंज करने की ज़रूरत है। और वो ख़राब इसलिए होता है कि जो अंदर आप रबड़ देख रहे होंगे ब्लैक कलर की, वही रबड़ जो है वो ख़राब हो जाती है, तो हमारे जो गैस है वो लीकेज करता है। तो जहाँ से आपने गैस डिलीवर किया है आप वहाँ पे फ़ोन करिए और आप उसको वहाँ से चेंज करवा सकते हैं। तो इस तरह से आप अपने गैस सिलेंडर की लीकेज की पता कर सकते हैं कि लीकेज कैसे है और कैसे नहीं है। तो हम जो वो आ, हमारा जो है वो सेफ्टी हो जाएगा। तो ये ये मेरे हिसाब से बहुत ही इम्पोर्टेंट hacks है। तो आप अपने पैसे की भी बचत कर सकते हैं और अपने घर की सुरक्षा भी कर सकते हैं। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ये सिस्टम जो गैस वाली है ये हर घर की होती है और काफ़ी जो है वो दिक्कत होने लगती है। और पांचवा hacks ये है सिलेंडर से ही रिलेटेड। जब गैस का कैसे हम पता करें कि जब गैस को हमारा कब ख़त्म हो रहा है और कब नहीं ख़त्म हो रहा है, तो इसका बेस्ट उपाय ये है कि आप जब अपने सिलेंडर के ऊपर थोड़ा सा जो है पानी इस तरह से फेंक दीजिए, ठंडा पानी, और उसको ड्राई होने तक का वेट करिए। जब वो ड्राई हो जाए तो आप देख सकते हैं ऊपर से ड्राई हो गए हैं और जहाँ से जहाँ तक गैस है मेरी नीचे तक देख लीजिए, यहाँ तक अभी गैस मेरी बाकी है। तो इस तरह से आप अपने गैस की चेकिंग कर सकते हैं कितना गैस है और कितना नहीं है। और उसके बाद ये अगला है, कभी-कभी होता है कि हमारे घर में जो है हम गर्म चीज़ निकालने के लिए कोई भी सामान टाइम से नहीं मिलता है, तो इस तरह की जो कपड़ा वाला पिन होता है और दो चम्मच की सहायता से इस तरह से आप इसको ले सकते हैं। और उसमें जो है जो रबड़ हो, हो है उसको यहाँ पे इस तरह से कई बार फोल्ड करके लगा देना है दोनों साइड में। ये बहुत अच्छा बन जाता है। इस तरह से रबड़ लगाना है और उसी तरह से दूसरी तरफ भी लगा देना है। तो देखिए है ना एक अच्छा सा ये कोई भी चीज़ निकालने के लिए बन गया। तो चलिए मैं दिखाती हूँ कि मैं कैसे इसको निकालती हूँ। तो जैसे मान लीजिए आलू गरम है, बॉयल हुआ है और पराठे बनाने हैं, कुछ भी बनाने हैं, तो आप इस तरह से इसको निकाल के और उसको ठंडा करके आप अपना काम कर सकते हैं। और जैसे मान लीजिए पनीर टिक्का बना रहे हैं, वो गरम है, तो उसमें से निकालने के लिए भी ये बहुत ही काम करते हैं। और रबड़ ख़राब हो जाए तो आप उसको दूसरा जो है चेंज कर सकते हैं। तो है ना ये बहुत बड़ा अच्छा टेक्निक। तो इसमें से कौन सा टेक्निक आपको सबसे अच्छा लगा और बढ़िया लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और ज़रा सा भी अगर पसंद आया होगा तो लाइक, शेयर, कमेंट और फिर शेयर भी करना मत भूलिए। तो चलिए फिर इसी तरह के hacks और कुछ टिप्स मैं फिर लेके आऊँगी। तब तक के लिए bye bye and take care. Thank you for.